नमस्कार, मेरा नाम शशिकला है। आज हम छठवीं कक्षा के संस्कृत विषय में पहला पाठ पुनरावर्तन आकारांत पुल्लिंग प्रथम पुरुष शब्द के बारे में जानेंगे। एषः कः अस्ति? एषः एषः का अर्थ है यह। कः मीन्स कौन, अस्ति मीन्स है। यह कौन है? एषः कः अस्ति का अर्थ है यह कौन है। एषः बालकः अस्ति। एषः मीन्स यह, बालकः मीन्स बालक, अस्ति मीन्स है। यह बालक है। एषः बालकः हसति। एषः मीन्स यह, बालकः मीन्स बालक, हसति मीन्स हंसता है। यह बालक हंसता है। सः कः अस्ति? सः यानी वह, कः मीन्स क्या, अस्ति मीन्स है। वह क्या है? सः वृक्षः अस्ति। सः मीन्स वह, वृक्षः मीन्स पेड़, अस्ति मीन्स है। सः वृक्षः अस्ति का अर्थ है वह पेड़ है। एतौ कौ स्तः। यहाँ पर एतौ रिलेटेड टू ड्यूअल फॉर्म। एषः सिंगुलर फॉर्म है और यहाँ पे एतौ ड्यूअल फॉर्म। एतौ, एतौ का अर्थ है यह दो। कौ, कौ मीन्स कौन, स्तः है। सिंगुलर में अस्ति का अर्थ है होता है और ड्यूअल में स्तः मीन्स है। ड्यूअल फॉर्म में है का, है को स्तः कहते हैं और सिंगुलर फॉर्म में है को अस्ति कहते हैं। तो फिर यहाँ पर एतो कौ स्तः, यह दो कौन है। एतौ बालकौ स्तः, एतौ मीन्स यह दो, बालकौ यानी दो बालक, स्तः मीन्स है। एतौ बालकौ स्तः इसका अर्थ है यह दो बालक है। एतौ बालकौ हसतः, यह दो बालक हंसते हैं। यहाँ पे दो बालक के जगह पर हसतः आता है। अगर वही एक बालक है तो हसती, दो बालक है हसतः। यहाँ पे वर्ब फॉर्म बदल जाता है। सिंगुलर में हसती होता है और ड्यूअल फॉर्म में वर्ब हसतः होता है। तो फिर यहाँ पर एतो बालकौ हसतः यानी यह दो बालक हंसते हैं।
तौ कौ स्तः, तौ यानी वह दो, कौ क्या, स्तः है, वह दो क्या है। तौ वृक्षौ स्तः, वह दो पेड़ हैं। एते के सन्ति, यहाँ पर एते प्लूरल फॉर्म है, एते यानी यह सब। एते के सन्ति, यह सब कौन है? एते बालकाः सन्ति, यह सब बालक है। प्लूरल फॉर्म में सन्ति यानी है होता है। More than two it is known as in Sanskrit plural form सन्ति। एते के सन्ति, यह सब कौन है? एते बालकाः सन्ति, यह सब बालक हैं। एते बालकाः हसन्ति, यह सब बालक हंसते हैं। प्लूरल फॉर्म में हसंती और सिंगुलर फॉर्म में हस्ती, ड्यूअल फॉर्म में हसतः, प्लूरल फॉर्म में हसंती। एते बालकाः हसन्ति, यह सब बालक हंसते हैं। ते के सन्ति, ते का अर्थ है वह सब। ते के सन्ति, वह सब क्या है? ते वृक्षाः सन्ति, वह सब पेड़ हैं। धन्यवाद।